Hello friends, education Baba official YouTube channel पर आपका स्वागत है। balvikas एवं शिक्षा शास्त्र से संबंधित हम जुलाई दो हज़ार बीस में होने वाली ctet परीक्षा के लिए पाँच सौ प्रश्नों की महत्वपूर्ण सीरीज कर रहे हैं। इस सीरीज के अंतर्गत यह हमारा सत्रहवां और पाँच सौ प्रश्नों के लिए यह हमारा आखिरी वीडियोज है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा यह वीडियो सेशन पसंद आए तो लाइक करें और अपने उन मित्रों के साथ शेयर अवश्य करें जो ctet परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं। आप इस चैनल के साथ नए हैं तो चैनल को Subscribe कर लें एवं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। बढ़ते हैं आज के पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न है आपके लिए, सामाजिक और शारीरिक आधार पर महिला और पुरुष में भिन्नता है। इस कथन का मुख्य लक्ष्य है कि महिला और पुरुष के भेद को डैश व्यवहार के द्वारा समुचित रूप में समझा जा सके। तो इसमें आपके सामने ऑप्शन है, पहला समायोजित, दूसरा ऑप्शन है लिंग, तीसरा ऑप्शन है मनोवैज्ञानिक और फोर्थ है तुलनात्मक। यानी सामाजिक और शारीरिक आधार पर जो महिला और पुरुष होती है उनमें भिन्नता होती है। इस कथन का आपका मुख्य उद्देश्य क्या है कि जो महिला और जो पुरुष है उसके भेद को किसके रूप में समझा जा सकता है या किसके रूप में उसको समझा जा सके। तो यह आपका ऑप्शन दूसरा इसमें सही होगा कि जो आपका सामाजिक और शारीरिक आधार पर महिला और पुरुष में जो भिन्नता है, इस कथन का मुख्य लक्ष्य यह है कि महिला और पुरुष के भेद को लिंग व्यवहार के द्वारा समुचित रूप में समझा जाता है। तो इसमें आपका पहला ऑप्शन सॉरी दूसरा ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, शिक्षण की वह तकनीक जिसमें मूल प्रावर्तिक अभिप्रेरक का गुण पाया जाता है। पहला कथन तकनीक, दूसरा आपका ऑप्शन है शिक्षार्थियों के साथ अन्योन्य क्रिया, दूसरा तीसरा ऑप्शन है खेल पद्धति, फोर्थ ऑप्शन है आपका व्याख्यान तकनीकी। तो आपको इसमें पूछा गया कि शिक्षण की वह तकनीक जो जिसमें मूल प्रावर्तिक अभिप्रेरक का गुण पाया जाता है। तो शिक्षक जो शिक्षार्थियों के साथ जो अन्योन्य क्रिया मतलब इंटरेक्शन, छात्र के साथ जो इंटरेक्शन किया जाता है वह आपका जो मूल प्रावर्तिक अभिप्रेरण का गुण होता है। तो इसमें आपका दूसरा ऑप्शन सही उत्तर होगा। यानी जो शिक्षार्थियों के साथ अन्योन्य क्रिया में जो मूल प्रावर्तिक अभिप्रेरण का गुण पाया जाता है यह आपकी जो अधिगम प्रवृत्ति है उसमें आपकी वृद्धि होती है इससे। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड, शिक्षार्थियों में आकलन का मूल प्रयोजन है। यानी शिक्षार्थियों में आकलन का सबसे जो मुख्य प्रयोजन होता है वह क्या होता है। पहला ऑप्शन है कक्षा कक्ष में शिक्षार्थियों को विभिन्न नामों जैसे समस्यात्मक शिक्षार्थी, प्रतिभावान शिक्षार्थी के आदि के नाम देना। दूसरा है शिक्षार्थियों के डर के दबाव में अध्ययन हेतु प्रेरित करना। नेक्स्ट ऑप्शन है आपके सामने शिक्षार्थी और शिक्षा तंत्र दोनों को विवेचनात्मक तथा आलोचनात्मक प्रतिपुष्टि से लाभ पहुंचाना। नेक्स्ट है आपका परीक्षा का स्वरूप इस प्रकार तैयार करना कि जिससे कि शिक्षार्थियों को तनाव हो सके। तो इसमें आपका पहला जो ऑप्शन था वो था कि मतलब जो शिक्षार्थियों में जो आकलन का प्रयोजन होता है कि क्या उसका यह प्रयोजन होता है कि शिक्षार्थियों में के नामों को हम समस्यात्मक या प्रतिभावान या शिक्षार्थी आदि के नाम से उन्हें नाम दे सकें, या फिर हम उन्हें डराकर धमकाकर अध्ययन के लिए प्रेरित करें, क्या यह आपका जो आकलन का मूल प्रयोजन होता है? नहीं, ये आपके मूल प्रयोजन नहीं होते आकलन के। इसका जो मूल प्रयोजन होता है आपका वह होता है कि शिक्षार्थी और शिक्षा तंत्र दोनों को विवेचनात्मक तथा आलोचनात्मक प्रतिपुष्टि से लाभ पहुंचाना। इसमें ऑप्शन नंबर आपका तीसरा उत्तर सही होगा, यानी शिक्षार्थी और शिक्षा तंत्र दोनों को ही विवेचनात्मक तथा आलोचनात्मक प्रतिदृष्टि से लाभ पहुंचाना जो शिक्षार्थियों में जो आकलन का जो मूल प्रयोजन होता है। तो इसमें आपका थर्ड ऑप्शन सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्व माध्यमिक बच्चों के लिए निम्न में से कौन सी क्रिया एक कार्यात्मक क्रिया का स्वरूप है? पहला ऑप्शन है आपके सामने, अपने आयु के बच्चों में घुल मिल जाना। दूसरा, मिट्टी के खिलौने को दो भाग में तोड़कर उसे दोबारा जोड़ना। तीसरा ऑप्शन है दस्तक के पहाड़ों में मुंह जबानी याद कर लेना। फोर्थ ऑप्शन है माध्यमिक कक्षा की किताबों का अध्ययन कर लेना। तो जो पूर्व माध्यमिक यानी जो आपके पूर्व माध्यमिक वाले जो बच्चे होते हैं उनमें से इन तीन चार ऑप्शन में से बताना है कि कौन सा जो क्रिया है वह कार्यात्मक क्रिया का एक स्वरूप है। तो इसमें आपका दूसरा ऑप्शन सही उत्तर होगा कि जो मिट्टी के खिलौने हैं उनको दो भागों में तोड़ता है और तोड़ने के बाद उसे वह दोबारा से एक ही कर देता है। तो ये आपका क्रियात्मक आ, का क्रियात्मक क्रिया का स्वरूप होगा, कार्यात्मक क्रिया का। तो इसमें आपका दूसरा ऑप्शन सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, एक ही कक्षा शिक्षण का निष्पादन भिन्न भिन्न होता है, निम्नलिखित में से कौन सा कारण इसके लिए सर्वाधिक उत्तरदायी हो सकता है? पहला ऑप्शन है छात्रों की बुद्धि में अंतर, दूसरा है छात्रों के अवप्रेरण में अंतर, तीसरा है छात्रों की रुचि में अंतर, फोर्थ है शारीरिक छात्रों की शारीरिक शक्ति में अंतर। तो इसमें आपको बताना है कि यानी एक क्लास के अंदर आपके जो शिक्षण होता है वो जो शिक्षण का निष्पादन जो होता है वो रिजल्ट जो आता है वो भिन्न भिन्न आता है। तो इसके लिए सबसे जो मुख्य उत्तरदायी कारण क्या होता है वो आपको बताना है। तो जो इसमें आपका पहला ऑप्शन सही उत्तर होगा कि छात्रों में बुद्धि अंतर, यानी छात्रों की जो बुद्धि होती है उसके अंतर के कारण कक्षा शिक्षण का निष्पादन भिन्न भिन्न होता है। इसमें पहला ऑप्शन आपका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में से किस कथन से बुद्धि एवं बुद्धि परीक्षण के महत्व का पता चलता है? पहला ऑप्शन है व्यावसायिक मार्गदर्शन में बुद्धि परीक्षण की भूमिका अहम होती है। दूसरा है बुद्धि परीक्षणों द्वारा प्रत्येक छात्र की सही उन्नति के मार्ग को प्रशस्त किया जाता है। तीसरा है अनुसंधान के विभिन्न घटकों के चयन करना होता है, तो बुद्धि भी एक आधार होता है।
ताकि कम से कम त्रुटि हो। तो इसमें आपको ध्यान रखना है किस कथन से बुद्धि परीक्षण का महत्व का पता चलता है। और लास्ट है आपका उपरोक्त तो सभी कथनों से बुद्धि परीक्षण का महत्व पता चलता है। तो इसमें आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स का फोर्थ ऑप्शन सही होगा। आपके जो तीनों विकल्प आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं वह आपके सभी बुद्धि परीक्षण के महत्व को बतलाते हैं। तो इसमें जो आपकी बुद्धि जो होती है, बुद्धि के परीक्षण होते हैं वो व्यावसायिक मार्ग, प्रत्येक छात्र की सही उन्नति के मार्ग को प्रशस्त करना, अनुसंधान के जो घटक होते हैं और उन घटकों का चयन करना आदि सभी जो तत्व होते हैं ये सभी आपके महत्वपूर्ण तत्व होते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन फोर्थ इसका सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर सेवंथ है, यदि आप किसी नई कक्षा में शिक्षण के लिए जाते हैं तो आप अपने शिक्षण को प्रभावी बनाने के लिए शिक्षार्थियों की पहचान हेतु निम्न में से किसे चुनेंगे। यानी आप किसी नई क्लासरूम में जा रहे हैं पढ़ाने के लिए तो आप क्लासरूम में अच्छा प्रभावी रूप से रूप से पढ़ाने के लिए तो आप किस शिक्षण किस तरह की शिक्षार्थियों की पहचान हेतु क्या चुनेंगे। तो पहला ऑप्शन है आपके सामने, सभी शिक्षार्थियों की पूर्व शिक्षा की जानकारी लेंगे। नेक्स्ट है सभी शिक्षार्थियों के मानसिक स्वास्थ्य की जांच करेंगे। नेक्स्ट है आपका सभी शिक्षार्थियों की बाह्य विभिन्नताओं का पता लगाएंगे। फोर्थ है आपका सभी शिक्षार्थियों की आर्थिक परिस्थिति का जांच करेंगे। तो इसमें आपको बताना है कि आपका कोई नया टीचर या नया अध्यापक या आप खुद से किसी नई कक्षा में पढ़ाने के लिए जा रहे हैं तो जो बच्चों की पहचान प्रभावी रूप से किस प्रकार से यानी कौन सा जरिया उसमें चुनेंगे। तो आप इसमें पहला ऑप्शन उसका सही उत्तर होगा कि शिक्षार्थियों जो सभी शिक्षार्थी हैं उनकी पूर्व शिक्षा की जानकारी लेंगे। यदि कोई शिक्षक आपका नई कक्षा में शिक्षण के लिए जाता है तो शिक्षक अपने शिक्षण को प्रभावी बनाने के लिए शिक्षार्थियों की जो पहचान होती है उससे पूर्व जानकारी, जो शिक्षार्थी होते हैं उनकी पूर्व जानकारी लेते हैं ताकि किसी भी विषय को पढ़ाने से पूर्व शिक्षार्थियों की जानकारी से अवगत हो सके। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर पहला उत्तर सही होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एट्थ, बाल केंद्रित शिक्षा को व्यवहार में लाने वाले शिक्षक के लिए निम्नलिखित में से किसकी जानकारी रखना अधिक आवश्यक है। पहला ऑप्शन है शिक्षक के लिए बालक के व्यवहार के मूल आधारों के बारे में। दूसरा है जानने से अधिक आवश्यक यह है कि वह उसके परिवार के बारे में जाने। दूसरा ऑप्शन है आपके सामने शिक्षक केवल बालक की रुचियों को जाने। तीसरा ऑप्शन है शिक्षक को बालक के बारे में भले ही कुछ जानकारी न हो किंतु उसकी परिवार की आर्थिक स्थिति के बारे में उसे अवश्य पता होना चाहिए। और फोर्थ ऑप्शन है आपका कि जो बालक है बालक के संबंध में शिक्षक को उसके व्यवहारों, मूल आधारों, आवश्यकताओं, मानसिक स्तर, रुचियों, आवश्यकताओं, योग्यताओं सॉरी व्यक्तित्व इत्यादि का विस्तृत ज्ञान होना चाहिए। तो जो बाल केंद्रित शिक्षा है उसके अंतर्गत जो व्यवहार है लाने वाले शिक्षक के लिए निम्नलिखित में से कौन सी चीजें अधिक आवश्यक हैं। तो इसमें क्वेश्चन नंबर एट्थ का फोर्थ ऑप्शन आपका सही उत्तर होगा कि जो बाल केंद्रित शिक्षा को व्यवहार में लाने वाले शिक्षक के लिए बालक के संबंध में शिक्षक को उसके व्यवहार, मूल आधारों, आवश्यकताओं, मानसिक स्तर, रुचियों, योग्यताओं, व्यक्तित्व आदि का विस्तृत ज्ञान होना चाहिए।
तो इसमें आपका फोर्थ ऑप्शन सही उत्तर होगा। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे अपने साथी समूह के सक्रिय सदस्य बन जाते हैं या होते हैं। पहला है पूर्व बाल्यावस्था, दूसरा ऑप्शन है आपका बाल्यावस्था, तीसरा ऑप्शन है किशोरावस्था, फोर्थ ऑप्शन है आपका प्रौढ़ावस्था। यानी वाइगोत्स्की के अनुसार जो बच्चे होते हैं वह अपने साथी समूह के सक्रिय सदस्य कौन सी अवस्था में बन जाते हैं। तो वाइगोत्स्की के अनुसार जो बच्चे होते हैं वह अपने किशोरावस्था के दौरान साथी समूह के सदस्य हो जाते हैं। जो वाइगोत्स्की है वह कहते हैं कि संवेगों की तीव्र अभिव्यक्ति की अवस्था जो होती है वो आपकी किशोरावस्था होती है और इस अवस्था में जो विशिष्ट रुचियों और सामाजिक संपर्क का क्षेत्र भी अत्यधिक जो क्षेत्र होता है वह भी आपका विस्तृत होता है। तो ऑप्शन थर्ड इसका सही उत्तर होगा, किशोरावस्था में जो बच्चे होते हैं वह सक्रिय समूह के सदस्य बन जाते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, पियाजे ने किसी बच्चे के विचारों में नए विचारों के समावेश को क्या कहा है? पहला व्यवस्थापन, दूसरा खोज, तीसरा सात्मीकरण, फोर्थ है आपका निर्माण। यानी किसी बच्चे में पुराने विचारों में नए विचारों का समावेश हो जाने को आपके जो पियाजे हैं उन्होंने क्या कहा है। तो जो पियाजे हैं यानी किसी बच्चे में विचारों में नए विचारों का समावेश हो जाता है तो उसे वह सात्मीकरण सात्मीकरण एवं संतुलन स्थापित करना कहा है उन्होंने। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर थर्ड इसका सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है फ्रेंड्स, एक बालक पहले पूरे हाथ को, फिर उंगलियों को और फिर हाथ और उंगलियों को एक साथ चलाना सीखता है। बालक के विकास के संबंध में यह सिद्धांत कहलाता है। पहला ऑप्शन है परस्पर परस्पर संबंध का सिद्धांत, दूसरा ऑप्शन है आपके सामने सामाजिक अधिगम सिद्धांत, तीसरा ऑप्शन है एकीकरण का सिद्धांत और फोर्थ है इनमें से कोई नहीं। तो जो आपका पहले बालक उंगलियों को चलाता है यानी पहले पूरे हाथ को, फिर उंगलियों को और फिर एक साथ हाथ और उंगली दोनों को चलाता है, तो यह जो आपका सिद्धांत होता है यह आपका विकास का एकीकरण का सिद्धांत होता है। ऑप्शन नंबर थर्ड इसका सही उत्तर होगा। यानी एकीकरण का जो सिद्धांत होता है उसमें जो बालक होते हैं पहले संपूर्ण अंगों को और उसके बाद विशिष्ट भागों को चलाना एवं प्रयोग करना सीखता है और यही जो आपका होता है इसी से आपका एकीकरण को वह बच्चा सीखता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है, शिक्षा का रुचि सिद्धांत बताता है कि शिक्षार्थियों की जिस कार्य में रुचि नहीं होती उसे वे मन लगाकर नहीं करते। दूसरा ऑप्शन है रुचि से शिक्षार्थियों का जीवन संवरता है। तीसरा ऑप्शन है शिक्षक शिक्षार्थियों में सीखने की रुचि पैदा करनी चाहिए। फोर्थ ऑप्शन है शिक्षक को अपने विद्यार्थियों को पढ़ाने में रुचि लेनी चाहिए। तो जिसमें आपका रुचि का जो सिद्धांत है वह बताता है कि शिक्षार्थियों की जिस कार्य में रुचि नहीं होती वे उसे मन लगाकर नहीं करते। यानी इसको हम इस प्रकार से भी समझ सकते हैं कि जो रुचि का सिद्धांत होता है वह बताता है कि बालक के लिए शिक्षण उस समय तक कारगर नहीं होगा जब तक उसमें सीखने के लिए रुचि जागृत न हो जाए। पहले बालक को दंड या अनुशासन द्वारा नियंत्रित करके ज्ञानार्जन के लिए प्रेरित किया जाता है और बाद में उसको शिक्षण के लिए जागृत किया जाता है। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर पहला सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, पाठ्यक्रम में समाहित किया जाता है पाठ्य योजनाओं को जिन्हें शिक्षक तैयार करते हैं। दूसरा ऑप्शन है विषय वस्तु जिसे विद्यालय में विद्यार्थी पढ़ते हैं। तीसरा ऑप्शन है विषय जो विद्यालय के प्रशासकों द्वारा निर्धारित किए जाते हैं। फोर्थ ऑप्शन है आपके सामने विद्यालय कार्यक्रमों के द्वारा विद्यार्थी को प्रदान किए जाने वाले संपूर्ण अनुभव जो होते हैं वो आपके पाठ्यक्रम में समाहित किए जाते हैं। तो इसमें आपको बताना है कि पाठ्यक्रम के अंदर क्या समाहित किया जाता है। तो जो आपके पाठ्यक्रम के अंदर जो समाहित किया जाता है वह आपका जो विद्यालय कार्यक्रमों के द्वारा विद्यार्थी को प्रदान की जाने वाली संपूर्ण जो अनुभव होते हैं या संपूर्ण जो भी अनुभव होते हैं या क्रियाकलाप होते हैं वो उनको आपका पाठ्यक्रम में सम्मिलित किया जाता है। तो इसमें आपका फोर्थ ऑप्शन सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, शिक्षा का माध्यम ऐसी भाषा में को बनाना चाहिए जिससे अच्छा सादृश्य उपलब्ध हो। दूसरा ऑप्शन है जो समृद्ध हो, जो बाद में नौकरी के लिए उपयोगी हो या जिस पर जन साधारण का आधिपत्य हो। तो जो आपकी शिक्षा है वह शिक्षा का जो माध्यम होना चाहिए वह उस भाषा में होना चाहिए जिससे कि आपका जो जनसाधारण है या जो आम लोग हैं उनका उस भाषा पर आधिपत्य हो, यानी वह उसे जानते हैं। तो इसमें आपका फोर्थ ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा, जिस पर जनसाधारण का आधिपत्य हो। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है फ्रेंड्स, यदि आप आप यदि शिक्षार्थियों को सामाजिक रूप से सन्मुख एवं परिपक्व करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे? तो पहला ऑप्शन है आपके सामने, आप कक्षा के संदर्भ में विद्यार्थियों को पर्याप्त अवसर प्रदान करेंगे जिससे कि वे सामाजिक रूप से परिपक्व हो सकें। दूसरा ऑप्शन है आपके सामने, आप विद्यालय में विभिन्न क्रियाओं में शिक्षार्थियों को अधिकाधिक भाग लेने के लिए प्रेरित करेंगे। नेक्स्ट है आपका, आप शिक्षार्थियों को विभिन्न सामाजिक क्रियाकलापों पर भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करेंगे। फोर्थ है आपका, शिक्षार्थियों को शांत बैठने के लिए कहेंगे। तो इसमें आपको बताना है कि सामाजिक रूप से परिपक्व करने के लिए, तो इसमें आपका पहल इसमें आपका दूसरा ऑप्शन सही उत्तर होगा कि जो आप आपके जो विद्यार्थी हैं, जो विद्यालय है, विद्यालय में होने वाली क्रियाओं में शिक्षार्थियों को अधिक से अधिक भाग लेने के लिए आप उनको प्रेरित करेंगे। तो इसमें आपका दूसरा ऑप्शन क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, जब बालक अपने चारों ओर के भौतिक और मनोवैज्ञानिक वातावरण में वस्तुओं और परिस्थितियों को देखकर चिंतन करता है तो इस प्रकार का चिंतन है तार्किक, प्रत्यक्षात्मक, प्रत्यक्षात्मक, प्रत्ययात्मक या आपका प्रत्यक्षात्मक, और फोर्थ ऑप्शन है आपका कल्पनात्मक। तो जो बच्चा आपके आसपास के वातावरण की चीजों को देखकर चिंतन करता है वह चिंतन जो होता है वह आपका प्रत्यक्षात्मक चिंतन होता है। इसमें आपका ऑप्शन थर्ड इसका सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, प्रगतिशील शिक्षा की विशेषता नहीं है। पहला, शिक्षक के व्यवहार का आत्मीयता से परिपूर्ण होना। दूसरा ऑप्शन है शिक्षक को उत्तरदायित्व की भावना का विकास करना। नेक्स्ट है आपका शिक्षक को केंद्र बिंदु मानकर चलना। फोर्थ ऑप्शन है शिक्षार्थी के सर्वांगीण विकास को मुख्य आधार मानना।
तो इसमें आपका तीसरा ऑप्शन सही होगा कि जो शिक्षक है शिक्षक को केंद्र बिंदु मानकर चलना, जबकि जो आपकी समावेशी शिक्षा या प्रगतिशील शिक्षा जो होती है वो आपकी बाल केंद्रित शिक्षा पर आधारित होती है। तो इसका ऑप्शन नंबर थर्ड इसका सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है एटीन्थ, प्राथमिक स्तर पर शिक्षार्थियों द्वारा वही शिक्षक प्रभावी माना जाता है जिसने अपनी विषय की व्यापक जानकारी हो। Question number option number second है जिसको व्यक्तित्व देखने में अच्छा हो, जो वार्तालाप करने में अच्छा हो, और फोर्थ है जो व्यवहार में प्रभावी हो। तो इसमें आपको बताना है कि प्राथमिक स्तर पर शिक्षार्थियों द्वारा वही शिक्षक को जो होता है वही प्रभावी माना जाता है। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा ऑप्शन सही उत्तर होगा। तो जो एक शिक्षक जिसका व्यवहार प्रभावी है, बच्चों के ऊपर ठीक बैठता है, वह शिक्षक आपका जो होगा वह प्रभावी माना जाएगा। तो इसमें आपका फोर्थ ऑप्शन सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है आपका, एक शिक्षक जो डैश से ग्रस्त है, सॉरी एक शिक्षार्थी जो डैश से ग्रस्त है ठीक से लिख नहीं पाता, यानी वह कौन सी बीमारी से ग्रसित है जब बच्चा लिख नहीं पाता है। तो ऑप्शन नंबर पहला है डिस्ग्राफिया, दूसरा है डिसलेक्सिया, तीसरा अफेजिया, फोर्थ है आपका डिस्कैलकुलिया। कैलकुलिया। तो इसमें आपका जो डिसलेक्सिया होगा वह ऐसा विकार होता है जिसके अंतर्गत बच्चा जो होता है वह ठीक प्रकार से लिख नहीं पाता है, यानी जो डिसलेक्सिया होती है वह आपकी वाणी से और लिखित संबंधी जो होती है वो दृश्य, यानी आपको उसको लिखने में कठिनाई होती है। तो इसमें आपका जो ऑप्शन दूसरा होगा वह सही उत्तर होगा कि ठीक से नहीं लिख पाता, वह आपकी डिसलेक्सिया से पीड़ित है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, कच्चा कच्चा पठन शुरू करने का कारगर उपागम नहीं है। पहला, शिक्षार्थियों को यह अवसर उपलब्ध कराना कि वे अपना पाठ स्वयं तैयार करें। दूसरा, शिक्षार्थियों द्वारा तैयार किए गए पाठ का वाचन। नेक्स्ट है, शिक्षार्थियों को शिक्षण हेतु सीमित सहायक सामग्रियों का प्रयोग। और फोर्थ है, शिक्षार्थियों में कल्पनाशील विचारों को पैदा करना। तो इसमें आपको बताना है कि कक्षा कक्ष पठन के शुरू में करने का कारगर उपागम नहीं है। तो इसमें कारगर जो उपागम है ऑप्शन नंबर थ्री थर्ड देखिए कि शिक्षार्थियों को शिक्षण हेतु सीमित सहायक सहायक सामग्रियों का प्रयोग, यानी ऐसा नहीं करना चाहिए। यह एक उचित, आप जब हम पाठ का शुरुआत कर रहे हो तो यह एक उचित उपागम या विधि नहीं है। ऑप्शन थर्ड इसका सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है फ्रेंड्स, बुद्धि के विषय में सत्य नहीं है, यानी इनमें से कौन सा विषय ऐसा है जो बुद्धि के विषय में सही उत्तर ऑप्शन नहीं है। पहला ऑप्शन है आपके सामने, बुद्धि पिछले अनुभवों की उपयोग की योग्यता है, बिल्कुल सही बात है। Question number option number next है आपका, बुद्धि अमूर्त चिंतन की योग्यता है, यह भी आपका ऑप्शन सही है अगर इसमें यह पूछा जाता कि बुद्धि के विषय में सत्य है। नेक्स्ट है, बुद्धि मूर्त चिंतन की योग्यता है, यह आपका फॉल्स होगा। जो बुद्धि होती है वो आपकी अमूर्त चिंतन की योग्यता होती है। नेक्स्ट है, बुद्धि सीखने की एक योग्यता है, यह भी आपका यदि हम पूछा जाता है कि बुद्धि के विषय में सत्य है तो यह भी ऑप्शन आपका सही होता। तो इसमें आपका जो सही उत्तर होगा कि बुद्धि के विषय में सत्य नहीं है, वो ऑप्शन थर्ड इसका सही उत्तर होगा।
क्वेश्चन नेक्स्ट है फ्रेंड्स, विवेचनात्मक शिक्षा शास्त्र के संबंध में सत्य है। यानी विवेचनात्मक शिक्षा शास्त्र के संबंध में कौन सा कथन आपका इन चारों में से सही है? पहला है, यह विभिन्न मुद्दों पर उनके राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक एवं नैतिक पहलुओं के संदर्भ में आलोचनात्मक चिंतन का अवसर प्रदान करता है। नेक्स्ट है आपका, यह शिक्षार्थी को योग्य बनाने के लिए द्वंद्व को शिक्षा शास्त्रीय कार्यनीति बनाकर प्रयोग नहीं करता है। नेक्स्ट है आपका, यह खुले विमर्श और विविध दृष्टिकोणों को मान्यता प्रदान नहीं करता है। और फोर्थ ऑप्शन है उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जो आपको बताना है कि विवेचनात्मक शिक्षा शास्त्र के संबंध में कौन सा कथन सत्य है, यानी संबंध में सत्य है। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर पहला सही होगा कि यह विभिन्न मुद्दों पर और उनके राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक एवं नैतिक पहलुओं के संबंध में आपका आलोचनात्मक चिंतन का अवसर प्रदान करता है। यानी जो आपका विवेचनात्मक शिक्षा शास्त्र होता है वह इन विभिन्न मुद्दों पर आलोचनात्मक चिंतन करने का अवसर प्रदान करता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर तेईस, मैं सामान्य विद्यालय में अधिगम असमर्थी अथवा अधिगम बाधित सामान्य विद्यार्थियों के साथ शिक्षा प्रदान की जाती है। यानी कौन सा विद्यालय होता है जिसमें सभी प्रकार के जो आपके कौन सी शिक्षा है जिसमें आपके सभी प्रकार के विद्यार्थियों को शिक्षा प्रदान की जाती है? पहला है सामान्य शिक्षा, दूसरा है विशेष शिक्षा, तीसरा है अनुकूल शिक्षा और फोर्थ ऑप्शन है आपके सामने समावेशी शिक्षा। तो जो समावेशी शिक्षा में जो बच्चे होते हैं वो आपके अधिगम असमर्थी होते हैं, अधिगम बाधित होते हैं और सामान्य शिक्षार्थी भी होते हैं। इसमें आपका फोर्थ ऑप्शन सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, आकलन में गुणात्मक पक्ष का मापन किया जाता है साक्षात्कार एवं अवलोकन के द्वारा, छात्रों के गुणों के स्पर्श द्वारा, तीसरा है लिखित परीक्षा द्वारा, फोर्थ है आपका मौखिक परीक्षा द्वारा। तो जो आकलन में गुणात्मक पक्ष का मापन किया जाता है वह आपका अवलोकन और साक्षात्कार के द्वारा किया जाता है। पहला ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाषा शिक्षण में वाक्यों को शब्दों से पहले पढ़ाया जाता है, शिक्षण का यह सूत्र आधारित है। यानी जो भाषा शिक्षण में शब्दों को आप जो वाक्यों को शब्दों से पहले पढ़ाया जाता है यह किस प्रकार का किस सूत्र पर आधारित है? इसमें पहला ऑप्शन है आपका गेस्टाल्ट प्रयोगों पर, दूसरा है हल्के प्रयोगों पर, तीसरा है आसान से कठिन की ओर और नेक्स्ट है आपका लास्ट शिक्षक प्रौद्योगिकी मान्यता पर। तो यानी आपका जो गेस्टाल्ट जो प्रयोग आधारित हैं उनमें जो होता है कि भाषा शिक्षण में वाक्यों को शब्दों से पहले पढ़ाया जाता है, यानी पहला ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है, दिए गए तथ्यों एवं सूचनाओं के आधार पर नए नियम व सिद्धांत विकसित करना स्मृति के शिक्षण में कहलाता है। सामान्यीकरण, दूसरा ऑप्शन है एकीकरण, नेक्स्ट है आपका अनुप्रयोग, फोर्थ है संबंध जोड़ना। तो जो आपका सामान्यीकरण होता है वह सामान्यीकरण से जो तात्पर्य होता है वह तथ्यों और सूचनाओं के आधार पर नए नियम व सिद्धांत विकसित करना तथा स्मृति के शिक्षण से होता है। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर पहला सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, एक अध्यापक ने देखा कि एक छात्र को वर्ग बनाने में कठिनाई हो रही है। उसने यह अनुमान लगाया कि उसे हीरे का चित्र बनाने में भी कठिनाई होगी। उनके द्वारा लगाया गया यह अनुमान निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर आधारित है? पहला, विकास एक व्यवस्थित क्रम में होने वाली प्रवृत्ति से संबंधित है। दूसरा है विकास प्रक्रिया का प्रमाण संबंध नहीं है, विकास क्रमिक है। फोर्थ ऑप्शन है आपके सामने कि अलग अलग लोगों के लिए विकास भी अलग अलग होता है, यानी कोई बच्चा आपका है वह वर्ग बनाने में कठिनाई हो रही होती है तो शिक्षक सोचता है कि इसको तो जो हीरा है उसको बनाने में कठिनाई होगी, तो यह यह विकास का एक व्यवस्थित क्रम में होने वाली प्रवृत्ति से संबंधित है। पहला ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, वाइगोत्स्की के सिद्धांत के में समीपस्थ विकास का क्षेत्र है। पहला ऑप्शन है कठिन कार्यों को बच्चे वयस्कों की सहायता से पूरा कर सकते हैं। दूसरा, अध्यापक हस्तक्षेप अधिगम में बाधा उत्पन्न करता है। तीसरा है वृद्धि का एक समीपस्थ क्षेत्र है। और फोर्थ ऑप्शन है अधिगम औपचारिक वातावरण में होता है। तो जो आपका वाइगोत्स्की का जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट यानी समीपस्थ विकास का क्षेत्र है वह है आपका कि जो कठिन कार्य होते हैं बच्चे उनको वयस्कों की सहायता से पूरा कर सकते हैं। तो इसमें आपका पहला ऑप्शन सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर, प्रभावी एवं सफल शिक्षण के लिए सर्वाधिक आवश्यक है। इनमें से कौन सा जो आपका ऑप्शन दे रखे हैं चारों में से वो कौन सा है जो सफल शिक्षण के लिए सर्वाधिक आवश्यक है? पहला ऑप्शन है फ्रेंड्स विद्यार्थियों को अधिकाधिक नोट्स लिखवाना। दूसरा है व्यावहारिक उदाहरणों द्वारा विषय को स्पष्ट करना। तीसरा है श्यामपट्ट का अधिकाधिक उपयोग करना। और फोर्थ ऑप्शन है साहित्यिक भाषा का अधिकाधिक प्रयोग या करना। तो इसमें प्रभावी और सफल शिक्षण के लिए जो सर्वाधिक आवश्यक है वह व्यावहारिक उदाहरणों द्वारा स्पष्ट रूप से बच्चों को समझाना या उसको स्पष्ट करना, वह आपका प्रभावी शिक्षण के लिए आवश्यक है। तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर दूसरा सही होगा। फ्रेंड्स आज का अंतिम प्रश्न है, जब कोई बालक इस प्रकार से सीखता है कि वह सीखे जाने वाली सामग्री के सार तत्व को एक नियम के अनुसार समझकर तथा उसका संबंध पूर्व ज्ञान से जोड़ता है कहलाता है। पहला ऑप्शन है रटकर सीखना कहलाता है, दूसरा ऑप्शन है अन्वेषण कहलाता है, या अधिग्रहण सीखना कहलाता है, या अर्थपूर्ण सीखना कहलाता है। यानी जब कोई बालक आपका पूर्व आपके जो किसी चीज को सीखता है तो उसका एक सार तत्व को नियम के अनुसार समझकर उसका संबंध जो पूर्व ज्ञान उसके द्वारा सीखा गया है उससे वह जोड़ता है, तो इसका तात्पर्य है कि उसका जो सीखना हुआ वह आपका अर्थपूर्ण सीखना कहलाता है। ऑप्शन फोर्थ इसका सही उत्तर होगा। फ्रेंड्स आज के लिए सिर्फ इतना ही। यह था हमारा सत्रहवां वीडियो जो कि हम पाँच सौ महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज के अंतर्गत कर रहे थे। इस के बाद हम किसी अन्य टॉपिक पर कोई प्रश्नों की सीरीज लेकर आएंगे, लेकिन बीच बीच में पहले अब हम आपकी जो साइकोलॉजी से संबंधित कुछ टॉपिक्स रह रहे हैं उन पर विस्तृत रूप से जानकारी करेंगे। तो thank you for watching.